नमस्कार दोस्तों, pyari tales में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम सुनने जा रहे हैं munshi premchand द्वारा लिखी कहानी बलिदान। कहानी शुरू करने से पहले आपसे अनुरोध है कि कहानी पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें। तो शुरू करते हैं आज की कहानी बलिदान। मनुष्य की आर्थिक हालत का सबसे ज़्यादा प्रभाव उसके नाम पर पड़ता है। मौजे बेला के मंगरू ठाकुर जब से कांस्टेबल हो गए हैं, उनका नाम मंगल सिंह हो गया है। अब उन्हें कोई मंगरू कहने की हिम्मत नहीं कर सकता। कल्लू अहीर ने जब से हलके के थानेदार साहब से दोस्ती कर ली है और गांव का मुखिया बन गया है, उसका नाम कालिका दीन हो गया है। अब उसे कोई कल्लू कहे तो आंखें लाल पीली करता है। इसी तरह हरक चंद्र कुर्मी अब हरखू हो गया है। आज से बीस वर्ष पहले उसके यहाँ शक्कर बनती थी, कई हल की खेती होती थी और कारोबार खूब फैला हुआ था, किंतु विदेशी शक्कर की आमद ने उसे मटियामेट कर दिया। आहिस्ता आहिस्ता कारखाना टूट गया, जमीन टूट गई, ग्राहक टूट गए और वह भी टूट गया। सत्तर साल का बूढ़ा जो कि एक तकिएदार माचे पर बैठा हुआ नारियल पिया करता था, अब सिर पर टोकरी लिए खाद फेंकने जाता है। मगर उसके मुख पर अब भी एक तरह की गंभीरता, बातचीत में अब भी एक प्रकार की अकड़, चाल ढाल में अब भी एक प्रकार का स्वाभिमान भरा हुआ है। इन पर समय की गति का असर नहीं पड़ा। रस्सी जल गई पर बल नहीं टूटा। भले दिन मनुष्य के चरित्र पर हमेशा के लिए अपना चिन्ह छोड़ जाते हैं। हरखू के पास अब केवल पांच बीघा जमीन है, सिर्फ दो बैल हैं, एक ही हल की खेती होती है। किंतु पंचायतों में आपस में कलह में उसकी सम्मति अब भी सम्मान की नज़र से देखी जाती है। वह जो बात कहता है बेलाग कहता है और गांव के अनपढ़ उसके सामने मुख नहीं खोल सकते। हरखू ने अपने जीवन में कभी दवा नहीं खाई। वह बीमार अवश्य पड़ता, कुआर महीने में मलेरिया से कभी न बचता था, लेकिन दस पाँच दिन में वह बिना दवा खाए ही अच्छा हो जाता था। इस वर्ष भी कार्तिक में बीमार पड़ा और यह समझकर कि अच्छा तो हो ही जाऊंगा, उसने कुछ परवाह न की। मगर अब की ज्वर मौत का परवाना लेकर चला था। एक सप्ताह गुजरा, दूसरा सप्ताह बीता, पूरा महीना गुजर गया, पर हरखू चारपाई से न उठा। अब उसे दवा की जरूरत मालूम हुई। उसका बेटा गिरधारी कभी नीम की सीखें पिलाता, कभी गुर्ज का सत्तू, कभी गदापूर्णा की जड़, पर इन दवाइयों से कोई फायदा न होता था। हरखू को यकीन हो गया कि अब संसार से चलने का दिन आ गया। एक दिन मंगल सिंह उसे देखने गए। बेचारा टूटी चारपाई पर पड़ा राम राम जप रहा था। मंगल सिंह बोला, बाबा बिना दवा खाए अच्छे ना होगे, कुनैन क्यों नहीं खाते? हरखू उदासीन भाव से बोला, तो लेते आना।
दूसरे रोज कालिका दीन ने आकर कहा, बाबा, दो चार दिन कोई दवा खा लो, अब तुम्हारी जवानी की देह थोड़े ही है कि बिना दवा दर्पण के चंगे हो जाओगे। हरखू ने उसी धीमे भाव से कहा, तो लेते आना, लेकिन रोगी को देख आना एक बात है, औषधि लाकर उसे देना दूसरी बात है। पहली बात शिष्टाचार से होती है, दूसरी सच्ची संवेदना से। न मंगल सिंह ने सूचना ली, न कालिका दीन ने, न किसी तीसरे ही ने। हरखू दालान में चारपाई पर पड़ा रहता। मंगल सिंह कभी नजर आ जाते तो कहता, भैया वह दवा नहीं लाए। मंगल सिंह कतरा कर निकल जाते। कालिका दीन दिखाई देते तो उनसे भी यही सवाल करता, लेकिन वह भी नजर बचा लेता। या तो उसे सूझता ही नहीं था कि दवा पैसों के बिना नहीं आती, या वह पैसों को जान से भी प्यारा समझता था, अथवा वह जीवन के निराश हो गया था। उसने कभी दवा के मूल्य की बात नहीं की। दवा न आई, उसकी दशा दिनों दिन बिगड़ती गई। यहाँ तक कि पांच माह कष्ट भोगने के बाद उसने ठीक होली के दिन शरीर त्याग दिया। गिरधारी ने उसका शव बड़ी धूमधाम से निकाला। क्रियाकर्म बड़े साहस से किया। कई गांव के ब्राह्मणों को निमंत्रित किया। बेला में होली नहीं मनाई गई, न अबीर और गुलाल उड़ी, न डफली बजी, न भंग की नालियां बहीं। कुछ लोग दिन में हरखू को कोसते जरूर थे कि इस बुढ़े को आज ही मरना था, दो चार दिन पश्चात मरता, लेकिन इतना निर्लज्ज कोई न था कि शोक में आनंद मनाता। वह शहर नहीं था जहाँ कोई किसी के काम में शामिल नहीं होता, जहाँ पड़ोसी के रोने पीटने का स्वर हमारे कानों तक नहीं पहुंचता। हरखू के खेत गांव वालों की दृष्टि पर चढ़े हुए थे। पांचों बीघा जमीन कुएं के पास खाद पास से लदी हुई मेड़ बांध से ठीक थी। उनमें तीन तीन फसलें उत्पन्न होती थीं। हरखू के मरते ही उन पर चारों तरफ से धावे होने लगे। गिरधारी तो क्रियाकर्म के अंदर फंसा हुआ था। उधर गांव के मनचले किसान लाला ओमकार नाथ को चैन नहीं लेने देते थे। नजराने की बड़ी बड़ी रकमें पेश हो रही थी। कोई वर्ष भर का लगान पेशगी देने पर तैयार था, कोई नजराने की दुगनी रकम का दस्तावेज लिखने पर तुला हुआ था। लेकिन ओमकार नाथ सबको टालते रहते थे। उनका ख्याल था कि गिरधारी लाल का हक सबसे ज्यादा है, वह यदि दूसरों से भी कम नजराना दे तो खेत उसी को देने चाहिए। अस्तु, अब गिरधारी क्रिया कर्म से निवृत्त हो गया और चैत का महीना भी खत्म होने आया। तब जमींदार साहब ने गिरधारी को बुलाया और उससे पूछा, खेतों के विषय में क्या कहते हो? गिरधारी ने रोकर कहा, उन्हीं खेतों ही का सहारा है, जोतूंगा नहीं तो क्या करूंगा? ओमकार नाथ, नहीं, अवश्य जोतो, खेत तुम्हारे हैं, मैं तुमसे छोड़ने को नहीं कहता हूँ। हरखू ने उन्हें बीस वर्ष तक जोता, उन पर तुम्हारा हक है। लेकिन तुम देखते हो अब धरती की दर कितनी बढ़ गई है। तुम आठ रुपए बीघे से जोतते थे, मुझे दस रुपए मिल रहे हैं, और नजराने के रुपए वो अलग। तुम्हारी रियायत करके लगान वही रखता हूँ, मगर नजराने के रुपए तुम्हें देने पड़ेंगे।
गिरधारी बोला, सरकार, मेरे घर में तो इस वक्त रोटियों का भी ठिकाना नहीं है, इतने रुपए कहाँ से लाऊँगा? जो कुछ जमा जथा थी दादा के कार्य में उठ गई, अनाज खलिहान में है, किंतु दादा के बीमार हो जाने से उपज भी अच्छी नहीं हुई है, रुपया कहाँ से लाऊं? ओमकारनाथ बोले, यह सत्य है, लेकिन मैं इससे ज्यादा रियायत नहीं कर सकता। गिरधारी, नहीं सरकार, ऐसा मत करिए, नहीं तो हम बिना मारे मर जाएंगे। आप अगर बड़े होकर कहते हैं तो बैल बधिया बेचकर पचास रुपया कर सकता हूँ, इससे बेशी की हिम्मत नहीं पड़ती। ओमकारनाथ चिढ़कर कहने लगे, तुम समझते हो कि हम ये रुपए लेकर अपने घर में रख लेते हैं और चैन की बंसी बजाते हैं, किंतु हमारे ऊपर जो कुछ गुजरती है हम ही जानते हैं। कहीं यह चंदा, कहीं वह उपहार, इनके मारे कचूमर निकल जाता है। बड़े दिन में सैकड़ों रुपए डालियों में उड़ जाते हैं, जिसे डाली ना दो वही मुंह फुलाता है। जिन वस्तुओं के लिए लड़के तरस कर रह जाते हैं उन्हें बाहर से मंगाकर डालियों में सजाता हूँ। उस पर कभी कानूनगो आ गए, कभी तहसीलदार, कभी डिप्टी साहब का लश्कर आ गया। सब मेरे अतिथि होते हैं। यह न करूं तो नक्कू बनूं और सबकी आंखों में कांटा बन जाऊं। साल में हजार बार सौ मोदी को इस रसद खुराक के मद में देने पड़ते हैं। यह सब कहाँ से आए? बस यही दिल चाहता है कि छोड़ कर निकल जाऊं, लेकिन हमें तो परमात्मा ने इसलिए बनाया है कि एक सौ रुपया सत्ता कर लें तथा दूसरे को रो रो कर दें। यही हमारा कार्य है। तुम्हारे साथ इतनी रियायत कर रहा हूँ, किंतु तुम इतनी रियायत पर भी प्रसन्न नहीं होते तो हरी इच्छा। नजराने में एक पैसे की भी रियायत न होगी। अगर एक हफ्ते के भीतर रुपए दाखिल करोगे तो खेत जोतने पाओगे, नहीं तो नहीं, मैं दूसरा इंतजाम कर दूंगा। गिरधारी निराश और मायूस होकर घर आया। सौ रुपए का प्रबंध करना उसके काबू के बाहर था। सोचने लगा, यदि दोनों बैल बेच दूं तो खेत ही लेकर क्या करूंगा? घर बेचूं तो यहाँ लेने वाला ही कौन है? तथा फिर बाप दादों का नाम डूबता है। चार पांच वृक्ष हैं, लेकिन उन्हें बेचकर पच्चीस रुपए या तीस रुपए से ज्यादा न मिलेंगे। उधार लूं तो देता कौन है? अभी बनिए के पचास रुपए सिर पर चढ़े हैं, वह एक पैसा भी न देगा। घर में आभूषण भी तो नहीं है, नहीं उन्हीं को बेचता। ले देकर हंसली बनवाई थी, वह बनिए के घर पड़ी हुई है। वर्ष भर हो गया छुड़ाने की नौबत न आई। गिरधारी और उसकी स्त्री सुभागी दोनों ही इसी फिक्र में पड़े रहते हैं, लेकिन कोई उपाय न सूझता था। गिरधारी को खाना पीना अच्छा नहीं लगता, रात को नींद न आती। खेतों के निकलने का ध्यान आते ही उसके मन में हुक सी उठने लगती। हाय वह भूमि जिसे हमने वर्षों जोता।
जिसे खाद से पाटा, जिसमें मेड़े रखी, जिसकी मेड़े बनाई, उसका आनंद अब दूसरा उठाएगा। ये खेत गिरधारी की जिंदगी के अंश हो गए थे। उनकी एक एक अंगुल भूमि उसके खून से रंगी हुई थी। उनका एक एक परमाणु उसके पसीने से तर हो गया था। उनके नाम उसकी जिह्वा पर उसी प्रकार आते थे जिस तरह अपने तीनों बच्चों के। कोई चौबीसों था, कोई बाईसों था, कोई नाले वाला, कोई तलैया वाला। इन नामों के याद होते ही खेतों का चित्र उसकी आंखों के सामने खिंच जाता था। वह इन खेतों की चर्चा इस प्रकार करता मानो वे सजीव हैं, मानो उसके भले बुरे के साथी हैं। उसके जीवन की सारी उम्मीदें, सारी इच्छाएं, सारे मंसूबे, सारी मन की मिठाइयाँ, पूरे हवाई किले इन्हीं खेतों पर अवलंबित थे। इनके बिना वह जीवन की कल्पना ही नहीं कर सकता था और वे ही अब हाथ से निकल जाते थे। वह घबराकर घर से निकल जाता और घंटों उन्हीं खेतों की मेड़ों पर बैठा हुआ रोता, मानो उनसे विदा हो रहा हो। इस प्रकार एक सप्ताह बीत गया और गिरधारी रुपए का कोई बंदोबस्त न कर सका। आठवें रोज उसे मालूम हुआ कि कालिका दीन ने सौ रुपए नजराने देकर दस रुपए बीघे पर खेत ले लिए। गिरधारी ने एक ठंडी सांस ली। एक पल बाद वह अपने दादा का नाम लेकर बिलक बिलक रोने लगा। उस दिन घर में चूल्हा नहीं जला। ऐसा प्रतीत होता था मानो हरखू आज ही मरा। लेकिन सुभागी यूं खामोश बैठने वाली स्त्री न थी। वह क्रोध से भरी हुई कालिका दीन के घर गई और उसकी पत्नी को खूब लथेड़ा। कल का बानी, आज का सेठ, खेत जोतने चले हैं, देखें कौन मेरे खेत के अंदर हल ले जाता है। अपना और उसका लोहू एक कर दूं। पड़ोसियों ने उसका पक्ष लिया। सत्य तो है, आपस में यह चढ़ा ऊपरी नहीं करना चाहिए। नारायण ने धन दिया है तो क्या निर्धनों को कुचलते फिरेंगे? सुभागी ने समझा मैंने मैदान मार लिया। उसका मन शांत हो गया, किंतु वही वायु जो पानी में लहरें पैदा करती हैं, पेड़ों को जड़ से उखाड़ डालती हैं। सुभागी तो पड़ोसियों की पंचायत में अपने दुखड़े रोती तथा कालिका दीन की स्त्री से छेड़ छेड़ लड़ती। इधर गिरधारी अपने दरवाजे पर बैठा हुआ सोचता, अब मेरी स्थिति क्या होगी? अब वह जीवन कैसे कटेगा? ये लड़के किसके द्वार पर जाएंगे? मजदूरी का ख्याल करते ही उसका हृदय व्याकुल हो जाता। इतने दिनों तक स्वाधीनता और सम्मान का सुख भोगने के पश्चात अधम चाकरी की शरण लेने के बदले वह मर जाना अच्छा समझता था। वह अब तक गृहस्थ था। उसकी गिनती गांव के भले व्यक्तियों में थी। उसे गांव के मामले में बोलने का अधिकार था। उसे घर में धन न था, मगर मान था। नाई, बढ़ई, कुम्हार, पुरोहित, भाट, चौकीदार, ये सब उसका मुख ताकते थे। अब वह मर्यादा कहाँ? अब कौन उसकी बात पूछेगा? कौन उसके दरवाजे पर जाएगा? अब उसे किसी के बराबर बैठने का, किसी के बीच में बोलने का अधिकार नहीं रहा। अब उसे पेट के लिए दूसरों की गुलामी करनी पड़ेगी। अब पहर रात रहे कौन बैलों को नांद में लगाएगा? वह दिन अब कहाँ, जब गीत गा गा कर हल चलाता था। चोटी का पसीना एड़ी तक आता था, मगर जरा भी थकावट नहीं आती थी।
अपने लहलहाते हुए खेतों को देखकर फूला न समाता था। खलिहान में अन्न का ढेर सामने रखे अपने को राजा समझता था। अब अनाज के टोकरे भर भर कर कौन लाएगा? अब खत्ते कहाँ, बखार कहाँ? यह सोचते सोचते गिरधारी के नेत्रों से आंसू की झड़ी लग जाती थी। गांव के दो चार व्यक्ति जो कालिका दीन से जलते थे, कभी कभी गिरधारी को तसल्ली देने आया करते थे, मगर वह उनसे भी खुलकर न बोलता। उसे मालूम होता था कि मैं सबकी दृष्टि में गिर गया हूँ। अगर कोई समझाता कि तुमने क्रियाकर्म में बेकार इतने रुपए उड़ा दिए तो उसे बहुत कष्ट होता। वह अपने उस काम पर जरा भी न पछताता। मेरे भाग्य में जो लिखा है वह होगा। लेकिन दादा के ऋण से वो ऋण हो गया। उन्होंने अपनी जिंदगी में चार को खिलाकर खाया, क्या मरने के पीछे उन्हें पिंडे पानी को तरसाता? इस प्रकार तीन माह बीत गए और अषाढ़ आ पहुंचा। आकाश में घटाएं आई, पानी गिरा, किसान हल जुए सही करने लगे, बढ़ई हलों की मरम्मत करने लगा। गिरधारी पागल की भांति कभी घर के भीतर जाता, कभी बाहर आता, अपने हलों को निकाल निकाल देखता। उसकी मुठिया भी टूट गई है, इसकी फाल ढीली हो गई है, जुए में सैला नहीं है। यह देखते देखते वह एक पल अपने को भूल जाता। दौड़ा हुआ बढ़ई के यहाँ गया और कहने लगा, रज्जू मेरे हल भी बिगड़े हुए हैं, चलो बना दो। रज्जू ने उसकी तरफ करुणा भाव से देखा और अपना काम करने लगा। गिरधारी को होश आ गया, नींद से चौंक पड़ा, शर्मिंदगी से उसका सिर झुक गया, आंखें भर आई। खामोशी से घर चला आया। गांव के चारों तरफ हलचल मची हुई थी। कोई सन के बीज खोजता फिरता था, कोई जमींदार के चौपाल से धान के बीज लिए आता था, तो कोई सलाह होती थी किसी खेत में क्या बोना चाहिए। कहीं चर्चा होती थी कि पानी काफी बरस गया, दो चार रोज ठहर कर बोना चाहिए। गिरधारी ये बातें सुनता और जलहीन मछली की भांति तड़पता था। एक दिन शाम के समय गिरधारी खड़ा अपने बैलों को खुजला रहा था कि मंगल सिंह आए तथा इधर उधर की बातें करके बोले, गोई को बांध कर कब तक खिलाओगे, निकाल क्यों नहीं देते? गिरधारी मलिन भाव से बोला, हाँ कोई ग्राहक आए तो निकाल दूं। मंगल सिंह, एक ग्राहक तो हम ही खड़े हैं, हम ही को दे दो। गिरधारी अभी कुछ जवाब न देने पाया था कि तुलसी बनिया आया और गरज कर बोला, गिरधर तुम्हें रुपए देने हैं कि नहीं, वैसा कहो। तीन माह से हीला हवाला करते हुए चले आते हो, अब कौन खेती करते हो कि तुम्हारी फसल को अगोरे बैठे रहें। गिरधारी ने दीनता से कहा, साह जैसे इतने रोज माने हो, आज और मान जाओ, कल तुम्हारी एक एक पाई चुका दूंगा।
मंगल और तुलसी ने संकेत से बातें की और तुलसी भुनभुनाता हुआ चला गया। तब गिरधारी मंगल सिंह से कहने लगा, तुम इन्हें ले लो तो घर के घर ही में रह जाएं। कभी कभी नेत्र से देख तो लिया करूंगा। मंगल, मुझे अभी तो ऐसा कोई कार्य नहीं, लेकिन घर पर सलाह करूंगा। गिरधारी, मुझे तुलसी के रुपए देने भी हैं, नहीं तो खिलाने को तो भूसा है। मंगल, यह बड़ा बदमाश है, कहीं नालिश नहीं कर दे। सरल दिल गिरधारी धमकी में आ गया। कार्यकुशल मंगल सिंह को सस्ता सौदा करने का यह अच्छा मौका मिला। अस्सी रुपए की जोड़ी साठ रुपए में ठीक कर ली। गिरधारी ने अब बैलों को न जाने किस उम्मीद से बांध कर खिलाया था। आज उम्मीद का वह कल्पित सूत्र भी टूट गया। मंगल सिंह गिरधारी की खाट पर बैठे रुपए गिन रहे थे और गिरधारी बैलों के पास विषादमय आंखों से उनके मुंह की ओर ताक रहा था। आह, आज मेरे खेतों के कमाने वाले, मेरे जिंदगी के आधार, मेरे अन्नदाता, मेरी मान मर्यादा की सुरक्षा करने वाले, जिनके लिए पहर रात में उठकर छांटी काटता था, जिनके खली दाने की चिंता अपने खाने से अधिक रहती थी, जिनके लिए सारा घर दिन भर हरियाली उखाड़ा करता था, ये मेरी उम्मीद की दो आंखें, मेरे इरादे के दो तारे, मेरे अच्छे दिनों के दो निशान, मेरे दो हाथ अब मुझसे विदा हो रहे हैं। अब मंगल सिंह ने रुपए गिनकर रख दिए तथा बैलों को ले चले। तब गिरधारी उनके कंधों पर सिर रखकर खूब फूट फूट कर रोने लगा। जैसे कन्या मायके से विदा होते वक्त माँ बाप के पैरों को नहीं छोड़ती, उसी तरह गिरधारी इन बैलों को ना छोड़ता था। सुभागी भी दालान में खड़ी रो रही थी तथा छोटा लड़का मंगल सिंह को एक बांस की छड़ी से पीट रहा था। रात को गिरधारी ने कुछ नहीं खाया, चारपाई पर पड़ा रहा। सुबह सुभागी चिलम भर के ले गई तो वह चारपाई पर नहीं था। उसने समझा कहीं गए होंगे, किंतु जब दो तीन घड़ी दिन चढ़ आया और वह न लौटा तो उसने रोना धोना आरंभ किया। गांव के लोग जमा हो गए। चारों ओर खोज होने लगी, पर गिरधारी का पता न चला। संध्या हो गई, अंधेरा छा रहा था। सुभागी ने चिराग जलाकर गिरधारी के सिरहाने रख दिया था और बैठी दरवाजे की ओर ताक रही थी कि सहसा उसे पैरों की आहट मालूम हुई। सुभागी का मन धड़क उठा। वह दौड़कर बाहर आई और इधर उधर ताकने लगी। उसने देखा कि गिरधारी बैलों की नांद के निकट सिर झुकाए खड़ा है। सुभागी बोल उठी, घर आओ, वहां खड़े क्या कर रहे हो? आज पूरे दिन कहाँ रहे? यह कहते हुए वह गिरधारी की तरफ चली। गिरधारी ने कुछ उत्तर न दिया। वह पीछे हटने लगा तथा थोड़ी दूर जाकर गायब हो गया। सुभागी चिल्लाई और बेहोश होकर गिर पड़ी। दूसरे रोज कालिका दीन हल लेकर अपने खेत पर पहुंचे। अभी कुछ अंधेरा था। बैलों को हल में लगा रहे थे कि अचानक उन्होंने देखा कि गिरधारी खेत की मेड़ पर खड़ा हुआ है। वही मिर्जई, वही पगड़ी, वही सोटा। कालका दीन ने कहा, अरे गिरधारी, मर्दे व्यक्ति तुम यहाँ खड़े हो और बेचारी सुभागी आश्चर्यचकित हो रही है।
कहाँ से आ रहे हो? यह कहते हुए बैलों को छोड़कर गिरधारी की ओर चले। गिरधारी पीछे हटने लगा और पीछे वाले कुएं में कूद गया। कालिका दीन ने चीख मारी और फिर हल बैल वहीं छोड़कर भागा। सारे गांव में शोर मच गया और लोग अनेकों तरह की कल्पनाएं करने लगे। कालिका दीन को गिरधारी वाले खेतों में जाने की हिम्मत नहीं पड़ी। गिरधारी को गायब हुए छह माह बीत चुके हैं। उसका बड़ा लड़का अब एक ईंट के भट्टे पर कार्य करता है और बीस रुपए महीना घर आता है। अब वह कमीज और अंग्रेजी जूता पहनता है। घर में दोनों जून तरकारी पकती है और जौ के बजाय गेहूं खाया जाता है, किंतु गांव में उसका कुछ भी आदर नहीं है। यह अब मजूना है। सुभागी अब पराए गांव में आए हुए कुत्तों की तरह दुबकती फिरती है। वह अब पंचायत में नहीं बैठती। वह अब श्रमिक की माँ है। कालका दीन ने गिरधारी के खेतों से इस्तीफा दे दिया, क्योंकि गिरधारी अभी तक अपने खेतों के चारों ओर मंडराया करता है। अंधेरा होते ही वह मेड़ पर आकर बैठ जाता है तथा कभी कभी रात को उसके रोने की आवाज़ सुनाई देती है। वह किसी से बोलता ही नहीं, किसी को छेड़ता नहीं। उसे सिर्फ अपने खेतों को देखकर इत्मीनान होता है। दिया जलने के पश्चात उधर का रास्ता बंद हो जाता है। लाला ओंकारनाथ काफी चाहते हैं कि ये खेत उठ जाएं, लेकिन गांव के लोग अब उन खेतों का नाम लेते हुए डरते हैं। तो दोस्तों, ये थी कहानी बलिदान। कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिएगा। धन्यवाद।